आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। kargawal misty के ऑनलाइन पोर्टल पे एक बार फिर आप सबका स्वागत करते हैं। rpsc के द्वारा हाल ही में आरएस भर्ती यानी कि राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के लिए जो फुल नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी किया गया है इस भर्ती के लिए, उसके सिलेबस भी यहाँ पे जारी कर दिए गए हैं। यानी कि आरएस भर्ती 2021 के सिलेबस जो प्री एग्जामिनेशन में यहाँ पे रहेंगे उसका कंप्लीट सिलेबस यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। आज के इस वीडियोस में हम बात करेंगे राजस्थान लोक सेवा आयोग के द्वारा जारी किए गए आरएस भर्ती 2021 के सिलेबस की। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं राजस्थान लोक सेवा आयोग के द्वारा हाल ही में राजस्थान राज्य अधीनस्थ सेवा संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा 2021 का सिलेबस पाठ्यक्रम यहाँ पे जारी कर दिया गया है। अगर बात करें इस पाठ्यक्रम की तो ये पाठ्यक्रम आपका प्री का रहने वाला है। प्री की अपन बात करेंगे, उसके बाद मेंस की बात करेंगे। तो सबसे पहले प्री में सभी क्वेश्चन जो होंगे वो वस्तुनिष्ठ होंगे, यानी कि एमसीक्यू बेस्ड होंगे। इसमें आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें से एक ऑप्शन आपको टिक मार्क करना होगा। टोटल यहाँ पे 200 अंकों का यहाँ पे पेपर होगा। इसमें अगर बात करें पेपर में तो विषय प्रश्न पत्र फर्स्ट जो रहेगा उसमें सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान और 200 मार्क्स का अधिकतम रहेगा और इसके लिए तीन घंटे आपको बोर्ड के द्वारा दिए जाएंगे सोल्व करने के लिए। टोटल क्वेश्चन यहाँ पे 150 होंगे, अधिकतम अंक जो है वो 200 होंगे और प्रत्येक नेगेटिव मार्किंग जो आपकी रखी गई है प्रत्येक पर्सन पे वो one by three negative marking होगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं राजस्थान लोक सेवा आयोग के द्वारा आरएस भर्ती 2021 के सिलेबस में जो प्री की मैं बात कर रहा हूँ उसके अंदर टोटल मार्क्स जो हैं वो 200 होंगे। समय आपको तीन घंटे दिया जाएगा, नेगेटिव मार्किंग वन बाई थर्ड यहाँ पे रहेगी और टोटल क्वेश्चन जो प्रश्न पत्र में आपको मिलेंगे वो आपको 150 होंगे और सभी प्रश्न एमसीक्यू होंगे, यानी कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। चलिए आगे बात करेंगे। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं पाठ्यक्रम। सबसे पहले पाठ्यक्रम की बात करेंगे तो इसके अंदर राजस्थान का इतिहास, कला, संस्कृति, साहित्य, परंपरा एवं विरासत यहाँ पे टॉपिक्स इसमें रखे गए हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं राजस्थान के इतिहास की अपन बात करेंगे तो इसमें कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं जिसको मैं वन बाय वन आपके सामने डिस्कस कर रहा हूँ। सबसे पहले बात करेंगे राजस्थान के प्रागैतिहासिक स्थल, जिसमें पूरा पाषाण से ताम्र पाषाण एवं कांस्य युग तक यहाँ पे आपको पढ़ने होंगे। इसके अंदर सबसे पहले राजस्थान के प्रागति प्राग ऐतिहासिक इतिहास के बारे में जानना पड़ेगा, जिसमें सबसे प्रारंभिक जो वहाँ का युग है पाषाण काल, कांस्य युग, इन सभी के बारे में आपसे पूछा जाएगा। उसके बाद में ऐतिहासिक राजस्थान, किस प्रकार से राजस्थान की इतिहास ऐतिहासिक है, जिसमें प्रारंभिक ईस्वी काल के महत्वपूर्ण ऐतिहासिक केंद्र, प्राचीन राजस्थान में समाज, धर्म और संस्कृति के आधार पे ऐतिहासिक राजस्थान में जो मेन पॉइंट्स है वहाँ से क्वेश्चन पूछेंगे। राजस्थान के प्रमुख राजवंश जो कि महत्वपूर्ण यहाँ पे शासक के रूप में इन्होंने राज किया, उनकी राजनीतिक प्रक्रिया, उनके सांस्कृतिक कार्यक्रम जिसमें गोहिल, प्रतिहार, चौहान, परमार, राठौड़, सिसोदिया, कछावा, मध्यकालीन राजस्थान में प्रशासनिक एवं राजस्व व्यवस्था के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नेक्स्ट बात करें तो आधुनिक राजस्थान का उदय की बात करें, जिसमें 19वीं से लेके 20वीं शताब्दी के बीच में राजस्थान में मुख्य सामाजिक जागृति के हिसाब से जो मुख्य कारक यहाँ पे रहे, जिसमें राजनीतिक जागरण आप कह सकते हैं, जिसमें समाचार पत्रों की सहायता से राजनीतिक संस्थानों की भूमिका यहाँ पे देखी गई। 20वीं शताब्दी में जनजाति किसान आंदोलन, 20वीं जन, जन जो शताब्दी के दौरान विभिन्न देसी रियासतें जैसे प्रजामंडल, राजस्थान का एकीकरण, सभी इसमें ये आपको यहाँ पे पढ़ने होंगे। राजस्थान के वस्तु परंपरा की अगर बात करें तो मंदिर, किले, महल, वहाँ के मानव निर्मित जल जलीय संरचनाएं, चित्रकला, विभिन्न शैलियाँ, हस्तशिल्प, ये सभी आपको यहाँ पे इस टॉपिक्स में मेंशन किए गए हैं। आगे बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक्स में, जिसमें प्रदर्शन कला के बारे में आपको शास्त्रीय संगीत, यहाँ के ऐतिहासिक संगीत, गीत, उसके बाद में शास्त्रीय नृत्य, लोक संगीत, वाद्य यंत्र और वाद्य यंत्र से संबंधित नाटक, ये सभी जानकारी आपको एक वर्किंग नॉलेज, एक अच्छे मेंस लेवल पे आपको यहाँ पे इसकी प्रिपरेशन करनी होगी। देखिए, तैयारी के लिए आपको सबसे बेस्ट ऑप्शन यही होता है कि आप सबसे पहले उसके बेसिक्स को क्लियर करें। बेसिक्स को क्लियर करने के बाद में उसके जो कॉन्सेप्चुअल बेसिस हैं उसके आधार पे आप रेफरेंस बुक को परचेज करें। डायरेक्टली आप अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं तो आप डायरेक्टली रेफरेंस बुक्स को ना पढ़ें, क्योंकि उससे आपको दो घाटे यहाँ पे होंगे। पहला घाटा ये होगा कि वो बुक्स काफ़ी लेंथी होगी, जिसको समझने में, उसकी भाषा को आपको समझने में समय लगेगा, जिससे आपको काफ़ी प्रकार के फ्रस्ट्रेशन देखने को मिलेंगे। दूसरा घाटा ये है कि उस बुक से अगर आप पढ़ भी लेंगे तो आपको डायरेक्ट इनडायरेक्टली वहाँ से कुछ टॉपिक समझ में आएंगे या फिर कुछ नहीं आएंगे, जिसको आप बेसिकली आप जान नहीं पाएंगे। हालांकि आप पढ़ तो लेंगे, सिलेबस भी कंप्लीट कर लेंगे, लेकिन वहाँ से मुख्य कंटेंट जो रहने वाले हैं वो आप सीख नहीं पाएंगे। तो मैं आपसे कहना चाहूँगा, राजस्थान के जो स्कूल्स हैं, गवर्नमेंट स्कूल्स या फिर प्राइवेट जो भी लेना चाहें, वहाँ पे जो अपने सामान्य अध्ययन जो होता है राजस्थान का, कला संस्कृति की बुक चलती है जो कक्षा नौवीं से लेके बारहवीं तक चलती है। इसके अनेक भाग हैं, जिसमें नाइन्थ की अलग है, टेंथ की अलग है, इसी प्रकार से इतिहास की है, राजस्थान का एक परिचय है। तो ये बुक्स आप परचेज कीजिए और इस बुक से प्रॉपर वे में आप स्टडी को अपना शुरुआत कीजिए।
हालांकि जिन अभ्यर्थियों ने यहाँ पे स्टडी कर रखी है राजस्थान से संबंधित, तो उनको तो आई होप ज़्यादा यहाँ पे समझने सीखने की बात है नहीं, उनको अपने टॉपिक्स को रिवाइज करना है, बेहतरीन तरीके से उसको स्मार्ट वर्किंग करते हुए उसको कंप्लीट करना है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक में भाषा साहित्य के आधार पर जो बोलियां हैं, वहाँ के लोक साहित्य हैं, साहित्य से संबंधित है, ये सभी जानना चाहिए आपको। आर्थिक सॉरी धार्मिक जीवन की अगर बात करें जिसमें धार्मिक समुदाय, राजस्थान में संत संप्रदाय, राजस्थान की लोक देवी देवी देवता, राजस्थान में सामाजिक जीवन जिसे मेले त्यौहार, सामाजिक रीति रिवाज, परंपराएं, वेशभूषा, आभूषण, राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व जिसमें काफ़ी जो पर्सन प्रसिद्ध हैं उनके बारे में उनकी बायोग्राफी, उनके बारे में इम्पोर्टेंस, उनका राजस्थान के इतिहास में क्या यहाँ पे योगदान रहा, किस प्रकार से उन्होंने राजस्थान के इतिहास में अपना योगदान दिया, सभी बातें आपको यहाँ पे सीखनी होगी। भारत के इतिहास की अगर बात करें तो इसमें प्राचीन काल, मध्यकाल से लेके प्राचीन काल से मध्यकाल तक आपको पढ़ने होंगे। उसके बाद में आधुनिक काल यहाँ पे आ जाता है, तो ये भी आपको पढ़ना होगा, जिसमें भारत के सांस्कृतिक आधार पर वहाँ की सभ्यता, वहाँ की सिंधु वैदिक काल, छठी ईसा पूर्व श्रमण परंपरा, नए धार्मिक विचार, आजीविक, बौद्ध, जैन, ये सभी चीज़ें आपको पढ़नी होगी। प्रमुख राजवंशों के महत्वपूर्ण उनकी शासकों की उपलब्धियाँ, जिसमें मौर्य, कुषाण, सातवाहन, गुप्त, चालुक्य, पलक, पल्लव, ये सभी जो इतिहास हैं वो भारत के इतिहास हैं। इससे पहले जो मैंने आपके पास में साथ में जो टॉपिक्स डिस्कस किए थे वो सभी टॉपिक राजस्थान इतिहास से संबंधित थे। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ देखिए राजस्थान का इतिहास, कला, संस्कृति, साहित्य, परंपरा, विरासत से संबंधित थे। अब मैं बात कर रहा हूँ आपके सामने भारत के इतिहास की, जिसमें भारत के सांस्कृतिक आधार पे आपको वहाँ के राजवंश, राज भारत के मुख्य कला, वास्तुकला, वहाँ की प्राचीन सभ्यताएं, भाषाएं, विकास, संस्कृति, संत सल्तनत काल में सल्तनत के शासकों के बारे में, मुगल काल राजनीतिक चुनौतियाँ, सुलह अफगान, राज राजपूत दखनी, उसके बाद मध्यकाल कला, वास्तु, चित्रकला, भक्ति, सूफी संत आंदोलन संबंधित। आधुनिक काल में अगर बात करें तो ये आपके राष्ट्रवाद का उदय, इससे संबंधित भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, स्वतंत्रता संघर्ष, उसके बाद में राष्ट्र निर्माण जिसमें भाषीय पुनर् पुनर्गठन है, नेहरू युग है, आपके विज्ञान एवं तकनीकी विकास है। विश्व एवं भारत के भूगोल की बात करें तो विश्व भूगोल में आपको ये चीज़ें पढ़नी है जिसमें मैं आपके सामने डिस्कस कर रहा हूँ। प्रमुख स्थलाकृति जिसमें पर्वत, पठार, मैदान, मरुस्थल है। प्रमुख नदियाँ, झीलें, कृषि प्रकार, प्रमुख औद्योगिक प्रदेश, पर्यावरणीय मुद्दे, मरुस्थलीकरण, वनोन्मूलन, जलवायु परिवर्तन, ग्लोबल वार्मिंग, ये सभी आपको देखेंगे, देखने होंगे यहाँ पे। भारत के भूगोल की बात करें तो वो आपका स्थलाकृति, जिसमें पर्वत, पठार, मैदान, मानसून तंत्र, वर्षा वितरण, प्रमुख नदियाँ, झीलें, प्रमुख फसलें, गेहूं, चावल, कपास, गन्ना, चाय, कॉफ़ी के बारे में, प्रमुख खनिज लोहे अयस्क, मैंगनीज, बॉक्साइट, अभ्रक, ऊर्जा संसाधन में परंपरागत, गैर परंपरागत, राष्ट्रीय औद्योगिक प्रदेश, राष्ट्रीय राजमार्ग एवं प्रमुख परिवहन गलियारे। राजस्थान भूगोल की बात करें तो इसमें आपके राजस्थान की भू आकृतिक प्रदेश, जलवायु, नदियाँ, प्राकृतिक वनस्पति, मृदा, प्रमुख फसलें जिसमें गेहूं, मक्का, जौ, कपास, गन्ना, बाजरा, प्रमुख उद्योग, पर, प्रमुख सिंचाई परियोजनाएं, जल संरक्षण तकनीकी, जनसंख्या वृद्धि, घनत्व, साक्षरता, लिंगानुपात एवं प्रमुख जनजातीय, खनिज, धात्विक, अधात्विक, ऊर्जा संसाधन, जैव विविधता, पर्यटन स्थल, ये सभी आपको यहाँ पे पढ़ने होंगे। भारतीय संविधान, राजनीतिक व्यवस्था, शासन प्रणाली में भी आप यहाँ पे भारत की संविधान के बारे में, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था के बारे में, जिसमें आप देख सकते हैं इसमें संविधान सभा, भारतीय संविधान की विशेषताएं, संवैधानिक संशोधन, वहाँ के उद्देशिका, मूल अधिकार, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद, सशक्त उच्च न्यायालय, न्यायिक पुनरावलोकन, भारत निर्वाचन आयोग, नियंत्रण महालेखा, ये सभी चीज़ें आपको यहाँ पे पॉलिटी के रूप में पढ़नी होगी। राजस्थान के राजनीतिक प्रशासनिक व्यवस्था की बात करें तो आप यहाँ पे राज्य की राजनीतिक व्यवस्था, जिसमें राज्यपाल, मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद, विधानसभा, उच्च न्यायालय, प्रशासनिक व्यवस्थाओं में जिला प्रशासन, स्थानीय स्वशासन, पंचायत राज संस्थाएं, उसके बाद में संस्थाएं राजनीतिक आपका राजस्थान लोक सेवा आयोग के बारे में, राजस्थान मानवाधिकार लोकायुक्त, राज्य निर्वाचन आयोग के बारे में, राज्य सूचना आयोग के बारे में, लोक नीति अधिकार के बारे में, ये सभी जानकारी आपको यहाँ पे आप आपको पढ़नी होगी। आर्थिक अवधारणाएं के बारे में आपको पढ़ना होगा, इसमें आपके बजट हो गए, बेसिक इकोनॉमिक्स फंडे होंगे जिसमें लोक वित्त हो गया, वस्तु सेवा कर, राष्ट्रीय आय संवर्धी विकास आधारभूत ज्ञान हो गया, लेखांकन हो गया, उसके बाद राजकीय कोष, मौद्रिक नीतियाँ हो गया, सब्सिडी, लोक वितरण प्रणाली हो गया, ई कॉमर्स हो गया, मुद्रा स्फूर्ति हो गया, ये सभी आपको यहाँ पे पढ़ने होंगे। नेक्स्ट आर्थिक विकास आयोजन आयोजन हो गया, आर्थिक जो अर्थव्यवस्था के प्रमुख स्तर जो क्षेत्र हैं, कृषि, उद्योग, सेवा, व्यापार, सभी के बारे में आपको जानकारी लेनी होगी। मानव संसाधन आर्थिक विकास के बारे में आपको पढ़ना होगा, सामाजिक न्याय अधिकारित्व के बारे में आपको पढ़ना होगा। राजस्थान की अर्थव्यवस्था के बारे में आप लोग यहाँ पे कृषि संबंधित विकास आयोजन, आधारभूत संरचना, प्रमुख विकास योजनाएं, राज्य सरकार की प्रमुख कार्यकारिणी योजनाएं जिसमें अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, ये सभी जातियां के बारे में आपको अध्ययन करना होगा।
विज्ञान प्रौद्योगिकी के बारे में यहाँ पे दैनिक विज्ञान के बारे में, कंप्यूटर के बारे में, आपकी स्पेस के बारे में, आपके पास में आहार, पोषण, स्वास्थ्य देखभाल, संक्रमण, पर्यावरण, जैव विविधता, कृषि विज्ञान, विज्ञान प्रौद्योगिकी के बारे में आपको पढ़ना होगा। तार्किक विवेचन, मानसिक योज के योग्यता की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये आपका रीजनिंग के रूप में आपको पढ़ने होंगे। मानसिक योग्यता के बारे में आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि रीजनिंग का पार्ट है, आप लोग रीजनिंग पे आप इसको पढ़ने होंगे। उसके बाद ये भी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अनुपात प्रतिशत आपका मैथमेटिक्स रूप में आपको यहाँ से कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके बाद में समसामयिक घटनाएं, जिसमें करंट राजस्थान से संबंधित, भारत से संबंधित, अंतर्राष्ट्रीय महत्व से संबंधित आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये अपने पास में राजस्थान लोक सेवा आयोग के द्वारा आरएस भर्ती 2021 का पाठ्यक्रम था। मैंने यहाँ पे आपको हर टॉपिक्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश की। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन्स भी दबाएं, साथ ही यहाँ पे अपने फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर भी करें। Thank.